हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी रेसिपी कि जिसमें हम बहुत सारी मात्रा में हरे धनिया का इस्तेमाल करने वाले हैं और बनाने वाले हैं kothimbir vadi. महाराष्ट्र का ये बहुत ही फेमस kothimbir vadi आज हम बनाएंगे उसकी एक स्पेशल चटनी के साथ, जो खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगता है, बनाने में बहुत ही आसान है।
हेलो दोस्तों, मैं हूं हेतल और kitchen kraft recipes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
kothimbir vadi बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ढाई कप भर के हरा धनिया लिया है। हरे धनिया को मैंने पानी से साफ कर लिया था और फिर बाद में इस तरह से फाइनली कट कर लिया है। मैंने जो कप लिया था वो ढाई सौ एम एल वाला है, तो वो कप भर के मैंने ढाई कप हरा धनिया लिया है। अब उसके अंदर डालने के लिए हम बनाएंगे जीरा, हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट। तो एक टीस्पून मैंने जीरा लिया है, तीन हरी मिर्चें हैं और तीन से चार कलियां लहसुन की ली है। मैंने जो हरी मिर्ची ली है ना वो तीखी वाली है। अगर आप कम तीखी हरी मिर्ची ले रहे हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी ज़्यादा ले लें। लहसुन नहीं खाते हैं तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। तो बिना पानी डाले हम पहले तो जीरा, हरी मिर्च और लहसुन के पेस्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं। इतनी क्वांटिटी में से आप दो से तीन लोगों के लिए ये kothimbir vadi बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अब मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। अब क्या करेंगे कि आटा लगाने के लिए पहले जो हरा धनिया हमने धो के साफ करके कट करके रखा था उसे हम एक बड़े से परात के अंदर निकाल देंगे। इसके अंदर हमें कम से कम मात्रा में पानी का इस्तेमाल करना रहता है। तो पहले हम सारे मसाले इसके अंदर डाल देंगे। तो एक टीस्पून भर के मैंने हल्दी पाउडर डाला है, एक टीस्पून भर के मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है और दो टीस्पून भर के यहाँ पर मैंने धनिया जीरा का पाउडर डाला है। साथ में हम नमक डाल देंगे जो मैंने एक टीस्पून डाला है। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हरी मिर्ची, लहसुन और जीरे की जो पेस्ट हमने तैयार की थी वो इसके अंदर डाल देंगे और डालेंगे मोयन के लिए तेल। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन दो से तीन टीस्पून भर के तेल डाला है। एक टेबलस्पून भर के इसके अंदर हम सफ़ेद तिल डाल देंगे जो बहुत ही क्रंची लगते हैं। और साथ में इसे और क्रंची बनाने के लिए यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप के करीब भुनी हुई मूंगफली ली थी जिसे मैंने दरदरा कूट लिया है। इसे क्रिस्पी बनाने के लिए चावल का आटा डाला है चार बड़े चम्मच और यहाँ पर मैंने एक कप बेसन डाला है। पहले हम एक कप बेसन डालेंगे और मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसमें हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना होता है और इसमें जो हरा धनिया है ना उसका ही ज़्यादा टेस्ट आता है और इसीलिए इसका नाम भी है kothimbir vadi, क्योंकि महाराष्ट्र में ये जो हरा धनिया है उसे कोथिम्बीर कहा जाता है। तो पहले हम एक कप बेसन डालेंगे। अभी बेसन मुझे कम लग रहा है तो दूसरा एक कप बेसन मैं और इसमें डाल देती हूँ।
मिक्स करेंगे अच्छे से। हमने हरा धनिया जो है ना वो पानी से साफ करके रखा था, तो जब मसालों के साथ वो मिक्स होगा ना तो उसके अंदर और पानी छूटेगा। तो पहले से आप पानी ना डालें, पहले हाथों में थोड़ा सा प्रेशर डालते हुए आप अच्छे से मिक्स कर लें और फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आप इसका आटा लगाएं। तो पानी डालने से पहले यहाँ पर मैं डाल रही हूँ चुटकी भर सोडा। हमने बेसन का इस्तेमाल किया है तो उसे फूलने के लिए हमें यहाँ पर सोडा डालना है, लेकिन सिर्फ चुटकी भर। तो यहाँ पर मैंने सोडा भी मिला दिया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। जैसे हम कोई भी वड़ी बनाते हैं ना तो उस तरह का जो आटा रहता है सेम वही तरह का आटा हमें लगाना है, न ज़्यादा सख्त न ज़्यादा नरम। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है। तो आटा गूंदने में हार्डली मुझे तीन से चार बड़े चम्मच भर के पानी लगेगा। तो आटा मैंने गूंद लिया है। आप देख सकते हैं कि ये ना ज़्यादा सख्त है ना ज़्यादा नरम है। और ये आटा को हमें रेस्ट करके रखने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती है। जब आटा आपका लग जाए तब तुरंत ही आप उसे स्टीम करने के लिए रख सकते हैं। तो इसे स्टीम करने के लिए यहाँ पर मैंने एक मोल्ड ले लिया है, उसे मैंने तेल से ग्रीस कर लिया था। अब उसके अंदर हम ये जो आटा है ना उसको फैला देंगे। kothimbir vadi स्क्वायर शेप में बनाई जाती है। अगर आप उसे कभी गोल वड़ी के शेप में बनाना चाहते हैं तो वैसे आप उसका रोल कर दीजिए और फिर उसमें से आप वड़ी तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे सेट कर लिया है और ये देखिए इसकी जो परत है ना वो ज़्यादा मोटी भी नहीं है और पतली भी नहीं है। तो अब इसे हम स्टीम करने के लिए रख देंगे। तो स्टीम करने के लिए यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा पतीला ले लिया है, उसके अंदर पानी डाला है और नींबू डाल देंगे ताकि पानी उबलने की वजह से हमारा जो पतीला है ना उसके अंदर कोई निशान ना लगे। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और पानी अच्छे से उबलने पर ही हम उसे स्टीम होने के लिए रखेंगे। तो हाई फ्लेम पर आठ से दस मिनट के लिए इसे हम स्टीम होने देते हैं। दस मिनट के बाद इसे चेक कर लेंगे तो ये हो गया है। आप इसे छूकर देखेंगे ना तो आपके हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और आप चाहे तो नाइफ से भी चेक कर सकते हैं। नाइफ जब आप इसके अंदर डालेंगे तो ये बिल्कुल आसानी से क्लीन बाहर निकल आएगा, उसके ऊपर कोई भी आटा नहीं लगेगा। तो इसका मतलब है ये तैयार हो चुकी है। तो गैस हम बंद कर देंगे और ये प्लेट को निकाल कर बाहर रख देंगे कुछ देर के लिए, मतलब दो से पाँच मिनट के लिए, ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। तो तब तक हम चटनी बनाते हैं। तो चटनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्ची ली है और उसके अंदर आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे, यानी कि नारियल का बुरादा, और आधा कप के करीब हरा धनिया डाल देंगे। आपको जितना तीखा पसंद हो ना उसके हिसाब से आप हरी मिर्ची डालें, नमक स्वाद के हिसाब से डालें।
और उसके अंदर आधे नींबू का रस डाल देंगे और फिर ज़रूरत के हिसाब से आप पानी डालकर ये चटनी को ग्राइंड कर ले। तो ये चटनी हमें ना ज़्यादा पतली बनानी है ना गाढ़ी। तो यहाँ पर मैं इसे ग्राइंड करने के लिए वन थर्ड कप पानी का इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो चटनी हमारी तैयार हो चुकी है। आप ये चटनी कोई भी इडली डोसा बनाते हैं उसके साथ भी सर्व कर सकते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अभी हमारी जो वड़ी है वो ठंडी हो चुकी है, तो इसे हम कट कर लेंगे। तो अभी यहाँ पर मैं इसे चौकर यानी स्क्वायर शेप में कट करने वाली हूँ। तो पहले हम चाकू से निशान लगा देते हैं और फिर बाद में उसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे कट कर लिया है। मैं एक वड़ी आपको अभी दिखाती हूँ, तो आप देखेंगे कि ये वड़ी कितनी बढ़िया टेस्टी बनी है। आप चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं। लेकिन ओरिजिनली जो kothimbir vadi होती है ना, उसे तेल में फ्राई करके बनाया जाता है, यानी फुल फ्राई किया जाता है। लेकिन आज मैं इसे थोड़े से ही तेल के अंदर शैलो फ्राई करने वाली हूँ। तो हम थोड़ा सा तड़के के लिए जो तेल लेते हैं ना, उससे थोड़ा सा ज़्यादा तेल लेंगे और उसे गर्म कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन चार टेबलस्पून भर के तेल का इस्तेमाल किया है। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो उसके अंदर हम एक टीस्पून भर के सरसों डाल देंगे। सरसों चटकने पर आधा टीस्पून हींग डाल देंगे और एक से डेढ़ टीस्पून इसके अंदर हम तिल डालेंगे। मिक्स कर लेंगे एक बार इसे और फिर इसके अंदर हम वड़ी को रख देंगे। तड़का लगाने के लिए आप इस तरह का जो फ्लैट पैन आता है ना, उसका इस्तेमाल करें ताकि हमारी जो kothimbir vadi है ना, वो इस तरह से आप एक एक रखते जाए, ताकि इसको हमें दोनों और अच्छे से सीख लेना है क्रिस्पी होने तक। तो अगर आप कोई जो कढ़ाई आती है उसका इस्तेमाल करेंगे तो वड़ी आप ऐसे नहीं रख पाएंगे। तो ऐसी फ्लैट पैन का इस्तेमाल कीजिए। ऐसा फ्लैट पैन नहीं है तो आप कोई भी नॉन स्टिक डोसा तवा आता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी जो वड़ी है kothimbir vadi, उसको हम फैलाकर इस तरह से रख देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए रहने देंगे। दो से तीन मिनट के बाद इसे हम पलट देंगे। इस तरह से हमें दो बार ये प्रोसेस करनी है। एक बार आप इसे दो से तीन मिनट के लिए क्रिस्पी होने दें, फिर पलट दे, दूसरी ओर भी इसे रहने दे, फिर से उसे पलट दे। ऐसा करने से एक साइड से ये ज़्यादा क्रिस्पी नहीं होगी, दोनों ओर अच्छे से ये क्रिस्पी हो जाएगी और कलर जो है इसका वो भी बहुत बढ़िया आएगा। तो देखिए बढ़िया सा कलर आ गया है। दूसरी ओर भी हम इसी तरह से इसकी सिकाई कर लेंगे ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। तो आप कम तेल के अंदर भी जैसे फुल फ्राई हम kothimbir vadi बनाते हैं उस तरह का टेस्ट और कलर दोनों ही आप ऐसे पा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने kothimbir vadi दोनों और अच्छे से सेक के तैयार कर ली है। तो ये kothimbir vadi की रेसिपी आप एक बार दोस्तों ज़रूर ट्राई करें और ये चटनी भी ज़रूर बनाएं जो हमने बनाई है। इसके साथ ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चाहे तो टोमेटो केचप के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फिर से मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।